श्री शिवाय नमस्तो भियम दर्शकों पूझनी गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिस्राद्वरा बताया गया एक उपाय है जो आपको बुद्वार की अश्टमी के दिन यहाँ उपाय बहुत ही खास होता है क्योंकि इस दिन गणिश भगवान का दिन भी होता है और आपक को अवश्य सुन लीजिएगा पूरा चाहें तो नोट करके भी रख सकते हैं महापुरान के दोरान यह उपाय बताये जाते हैं और हम अपने चैनल के दोरा आप तक पूरी डिटेल में इन उपायों को बताते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और भ अवश्य करने यदि कोई गंभीर बिमारी से भी जूज रहा है कोई व्यक्ति तो उस व्यक्ति तक भी इस वीडियो को जरूर पहुचाएं ताकि वो भी इस उपाय को करके अपनी समस्या का समाधान निकाल पाए इस उपाय को आपको सुभा के समय करना है अश्टमी तिथी और नौमी तिथी एकी दिन पढ़ रही है तो आपको सुभा सुभा करना है आट नौ बजे के बीच में तो देखिए सफेद दुर्वा ले लेनी है हमें तो देखिए कई प्रकार की हरी दुर्वा भी आती है और सफेद दुर्वा भी आती है जिसकी डंडी सफेद होती है सफेद दुर्बा कहलाती है बिल्कुल इस तरीके की छोटी-छोटी दुर्बा होती है सफेद डंडी वाली दुर्बा ले लेनी है आपको और 41 दुर्बा आपको ले लेनी है अच्छी तरह दो लेने के बाद में उस दुर्बा को आपको पूजा पाट करते समय भगवान गण भी पढ़ रही है बुधवार के दिन तो आप महुरत देखकर ही इस उपाई को करें किस समय से अस्टमितिती शुरू होती है उस समय से आप यह उपाई को कर लें पूजनी पंडित गरूजी के बहुत से इसे उपाई हैं जो हमने अपने चनल के द्वारा बताई गए है तो समस्त रोक दूर होंगे आपकी समस्त मनो कामना ये भी पूर्ण होंगी मिलते हैं अगले वीडियो में स्रीशिवाय नमस्तु भिम जय माता दी